तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ भिंडी की बहुत ज़्यादा टेस्टी, एकदम मज़ेदार चटपटी सब्जी। फ्रेंड्स, अगर आपने एक बार ये सब्जी बना के खा ली ना तो बाकी की सारी सब्जियाँ खाना भूल जाएंगे। इतनी ज़्यादा टेस्टी, एकदम चटपटी बनती है, बहुत ही जल्दी भी बन जाती है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो उसके लिए हम पहले सामग्री देख लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर ले ली है 500 ग्राम भिंडी। भिंडी को मैंने इस तरह से लंबे लंबे पीसेस में कट किया है, यानी कि जो छोटी भिंडी होती है इसमें से दो पीस कट करने हैं और जो थोड़ी बड़ी होती है उसमें से मैंने यहाँ पर तीस पीस कट किए हैं। आपको जैसे शेप पसंद है, छोटी बड़ी, आप अपने हिसाब से कट कर सकते हैं। साथ ही साथ मैंने यहाँ पर ले लिए हैं दो टमाटर। एक टमाटर को मैंने इस तरह से पतला पतला लंबा लंबा चॉप किया है और एक टमाटर को मैंने इस तरह से कट कर लिया है। इसका हमें पेस्ट बनाना है और जो लंबा लंबा कट किया है उसको हम साइड से रखेंगे, उसको हम पेस्ट नहीं बनाएंगे। दो मैंने प्याज ली थी, एक प्याज को मैंने इस तरह से देखी चौकोर शेप में कट किया है, जो हम पनीर में डालते हैं ना बिल्कुल वैसे। और एक प्याज को मैंने इस तरह से रफली चॉप कर लिया है, इसका भी हमें पेस्ट बनाना है। इस प्याज का और इस टमाटर का हमें पेस्ट बना लेंगे। अब हम रखेंगे गैस ऑन करके एक कढ़ाई और इसमें मैं डाल रही हूँ यहाँ पर दो बड़े चम्मच ऑयल। तो मैं यहाँ पर सरसों का तेल यूज कर रही हूँ, आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तो ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है तो जो हमने अभी प्याज को कट करके रखा है उसको डाल देंगे इसमें। अच्छे से प्याज को हम ऑयल में मिक्स करेंगे और बढ़िया से हम इसको सौटे होने तक फ्राई कर लेंगे, यानी कि इसका क्रंचीनेस रहना चाहिए एकदम, हाँ बिल्कुल ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा पिंक जैसा सौटे हो जाएगा, बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही हमें इसको फ्राई करना है। तो ये देखिए प्याज का कलर चेंज हो गया है, काफ़ी बढ़िया से सौटे हो चुकी है। अब हम ये सारी प्याज को इसमें से निकाल देंगे। इसको हम एक प्लेट में अलग निकाल देते हैं ऑयल को चढ़ाते हुए। अब मैंने यहाँ पर जो भिंडी को कट करके रखा है उनको भी हम इसमें डाल देंगे। भिंडी को भी अच्छे से मिक्स करते हुए हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेते हैं। तो भिंडी को हमें जब तक फ्राई करना है जब तक ये हल्की सी सॉफ्ट ना हो जाए, उसके ऊपर एक बढ़िया सी लेयर ना बन जाए, क्रंचीनेस की एकदम लेयर बन जाएगी जब तक हमें इसको फ्राई करना है। इससे क्या होता है कि भिंडी हमारी अच्छे से पक भी जाएगी। तो ये देखिए भिंडी के ऊपर एक बढ़िया सी लेयर बन चुकी है, आप देख सकते हो ये हल्की सी सॉफ्ट भी हो चुकी है। तो ये लगभग 80% तक यहाँ पर कुक हो चुकी है ऑलरेडी। अब हम इसको भी एक प्लेट में निकाल देंगे। तो सारी भिंडी को मैंने निकाल दिया है। अब हम फिर से गैस ऑन करके कढ़ाई रखेंगे और इसमें मैंने डाला यहाँ पर एक छोटा चम्मच ऑयल। अब मैंने यहाँ पर डाल दिया इसमें आधा चम्मच अजवाइन और थोड़ी सी मैंने यहाँ पर ये हींग डाली है। बहुत से लोग अजवाइन का यूज करते हैं, बहुत से जीरे का, तो जो भी आपको पसंद है वो आप डाल सकते हैं। अच्छे से इनको थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पर जो प्याज को रफली चॉप किया था उसको डाल दिया है। अच्छे से इसको भी हम मिक्स करते हुए बढ़िया से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर प्याज को मैं हल्का सौटे नहीं करना, यहाँ पर बढ़िया से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे इसको। तो ये देखिए, ये आप देख सकते हैं कि प्याज का कलर काफ़ी चेंज हो गया, एकदम गोल्डन हो चुकी है। तो जो हमने टमाटर रखा था हुआ कट करके उसका भी पेस्ट बना लिया है, उसको भी हम साथ ही साथ डाल देंगे इसमें।
तो टमाटर को भी अच्छे से मिक्स करते हुए थोड़ा सा पका लेते हैं। तो ये मैंने यहाँ पर टमाटर को भी पका लिया है लगभग एक मिनट के लिए। अब हम इसमें साथ ही साथ मसाले भी डाल देंगे। तो आधी चम्मच हल्दी का पाउडर डाल दिया है। एक चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ धनिए का पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे और थ्री फोर चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ नमक। नमक आपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। अब हम सभी मसालों को अच्छे से मिला देंगे टमाटरों के साथ ही। इसलिए टमाटरों के साथ क्या होता है कि इसमें टमाटर में पानी होता है तो उसके सारे से अच्छे से पक भी जाएंगे मसाले। तो अभी हमें इनको जब तक पकाना है जब तक इनके ऊपर थोड़ा सा ऑयल ना दिखने लगे, जब तक हम इनको पका लेंगे। ये देखिए टमाटर और मसाले काफ़ी बढ़िया से पक चुके हैं, पहले से थोड़े से ड्राई भी लग रहे हैं। अब मैंने यहाँ पर जो टमाटरों को पतला पतला चॉप किया है उसको डाल देंगे। इस तरह से आप सब्ज़ी ज़रूर बना के देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। इस तरह से मैं टमाटरों को बाद में इस तरह से कट करके इसलिए डाल रही हूँ जिससे कि देखने में लुक बहुत अच्छा आता है भिंडी का। आप ज़रूर बनाइएगा एक बार, उंगलियाँ चाटते रह जाएंगे, इतनी टेस्टी बनती है। देखने वाल वाले को देखने में भी अच्छी लगेगी, खाने वाले को खाने में भी अच्छी लगेगी। अब मैंने यहाँ पर जो भिंडी और प्याज को इस तरह से कट करके फ्राई करके रखा है उसको भी डाल देंगे अच्छे से और इसको भी हम मसालों के साथ अच्छे से फ्राई कर लेते हैं एक मिनट के लिए। एक मिनट के लिए हम मसालों के साथ ही इसको फ्राई करेंगे भिंडी को, जिससे कि टेस्ट अच्छा हो जाता है। तो सारी चीज़ जले ना, तो इसके लिए मैं यहाँ पर इसमें दो चम्मच पानी डाल रही हूँ। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। अगर आपको ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनानी है तो थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर इसको थोड़ा सूखा सब्जी बना रही हूँ, इसलिए मैं यहाँ पर इसमें पानी सिर्फ दो ही चम्मच डाले हैं। अब हम इसको कवर करके पकाएंगे लगभग दो मिनट के लिए, जिससे कि सारे मसाले वगैरह इसमें अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाएंगे। भिंडी भी जो थोड़ी सी कच्ची है ना वो भी पक जाएंगी। यानी कि एट्टी परसेंट पहले मैंने भिंडी को पका लिया है। तो दो मिनट पकाने के बाद यहाँ पर भिंडी थोड़ी सी और सॉफ्ट हो जाएंगी। ये देखिए, यहाँ दो मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि सब्जी का जो कलर है बिल्कुल चेंज हो गया है, बहुत ही मज़ेदार खुशबू आ रही है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, अगर आपने एक बार ये सब्ज़ी बना ली ना तो आप बार बार यही सब्ज़ी बनाएंगे, इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा इसमें लास्ट में कसूरी मेथी का यूज कर रही हूँ। अगर आप कसूरी मेथी नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा धनिया की पत्तियाँ भी डाल सकते हैं, बट कसूरी मेथी से ना एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल जो शादी में सब्जियाँ बनती है ना भिंडी की, बिल्कुल वैसा ही आपको फ्लेवर मिलेगा इसमें, बहुत ही मस्त लगती हैं। अब हम इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे एक प्लेट पर। ये देखिए इसका कलर देखिए, बहुत ही मस्त एकदम गर्मा गर्म भिंडी को हम चावलों के साथ, पूड़ी के साथ, रोटी के साथ, पराठों के साथ, किसी के साथ भी आप इसको सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड, कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरी रेसिपी को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ।